तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक हमारा छत है 30 फीट बाय 40 फीट का, कितना steel Bar इसमें लगेगा वही हम आज कैलकुलेट करने वाले हैं। सिंपल सा कैलकुलेशन है, आपको आना चाहिए अगर आप घर बना रहे हैं तो, क्योंकि अगर आप ज़्यादा steel Bar ऑर्डर कर देते हैं या कम steel Bar ऑर्डर करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो चलिए जल्दी से कैलकुलेट करते हैं कि हमारा कितना steel Bar लगेगा 30 फीट बाय 40 फीट के छत को बनाने में। BBS of slab bar bending schedule, civil engineering की भाषा में हम इसे BBS of Slab बोलते हैं, जिसमें हम steel का क्वांटिटी निकालते हैं। तो ये रहा हमारा Slab 30 फीट बाय 40 फीट का। अगर हम इसे मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो देख सकते हैं आप, ये हमारा वैल्यू आएगा। सारा कैलकुलेशन हम मीटर में करेंगे, इसीलिए इसे मीटर में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो इस तरह जो हमारा बार लगता है उसे हम बोलते हैं main steel bar, main bar इसे हम बोलते हैं। और ये हमारा शॉर्टर स्पेन में लगता है, नीचे की ओर लगता है। जो साइड का लेंथ या चौड़ाई कम होता है वो साइड में हम नीचे की ओर लगाते हैं और उसे हम मेन बार बोलते हैं। और मेन बार हमने 10 एम एम का लगाया हुआ है, 6 inch centre to centre distance है, मतलब कि एक steel Bar से दूसरे steel Bar का जो डिस्टेंस है वो 6 इंच हमने लिया है। जनरली हम यही रखते हैं। मेन बार जो हमारा होता है वो 10 एम एम का हम यूज करते हैं और जो डिस्ट्रीब्यूशन बार होता है जो कि हम ऊपर की ओर लगाते हैं, ये हमारा है डिस्ट्रीब्यूशन बार। और जो साइड का लेंथ ज़्यादा होता है उधर हम डिस्ट्रीब्यूशन बार लगाते हैं, मतलब कि लॉन्गर स्पेन में। तो जो हम डिस्ट्रीब्यूशन बार लगाते हैं वो जनरली हम 8 एम एम का steel Bar वहाँ पे हम यूज करते हैं और 6 inch centre to centre distance, मतलब दो steel Bar के बीच का जो डिस्टेंस है वो जनरली हम 6 इंच लेते हैं। तो मेन steel Bar हम शॉर्टर स्पेन में लगाते हैं और डिस्ट्रीब्यूशन बार लॉन्गर स्पेन में लगाते हैं। यहाँ हमारा 30 फीट बाय 40 फीट का है, तो 30 फीट हमारा शॉर्टर स्पेन है, इधर का लेंथ कम है तो हम मेन बार इधर से लगाएंगे। और जिधर का लेंथ ज़्यादा होगा, ये साइड का जो लेंथ है हमारा वो 40 फीट है, वो साइड में हम डिस्ट्रीब्यूशन बार लगाएंगे जो हमारा टॉप रेनफोर्समेंट होगा। तो चलिए अब कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम मेन बार का कैलकुलेशन करते हैं। तो मेन बार हमारा जो टोटल लेंथ है डिवाइड करेंगे, जो भी हमारी स्पेसिंग है प्लस वन करेंगे। तो मेन बार जो हमारा है तो ये, ये साइड हमारा मेन बार लग रहा है, तो हम ये साइड का लेंथ यूज करेंगे, क्योंकि, अ, इतने लेंथ में जो हमारे 40 फीट है इतने लेंथ में हमारा मेन बार लग रहा है। देखिए 1 2 3 4 5 6, तो ये इतने लेंथ में हमारा मेन बार लग रहा है, इसीलिए हम पूरा जो लेंथ लेते हैं वो दूसरे साइड का लेते हैं। तो हमारा टोटल लेंथ है 12.2 मीटर, डिवाइड करेंगे Zero point one five metre six inch को, अगर छः इंच को हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो zero point one five metre होगा, प्लस वन हम करते हैं तो हमारा जो आंसर निकल के आएगा वो पॉइंट में निकल के आएगा। तो यहाँ हम पूरा नंबर लेते हैं तो 83 हमारा नंबर्स आया है मेन बार में, मतलब कि ये जो है one two three four five six जो हमारा मेन बार है वो 83 नंबर ऑफ मेन बार्स हमारा लगेगा। तो अब हम देखते हैं डिस्ट्रीब्यूशन बार। तो ठीक इसी तरह से डिस्ट्रीब्यूशन बार जो हमारा है ये 40 फीट ये साइड डिस्ट्रीब्यूशन बार है, लेकिन लेंथ हम लेंगे ये साइड का, क्योंकि एक दो तीन चार पाँच जो इस तरह का जो हमारा लगा हुआ है उसे हम डिस्ट्रीब्यूशन बार बोल रहे हैं, और ये हमारा पूरा 30 फीट के लेंथ में लगा हुआ है, इसीलिए हम ये साइड का लेंथ लेंगे। डिवाइड करेंगे स्पेसिंग से, प्लस वन करेंगे तो हमारा जो निकल के आएगा वो आएगा 62 नंबर्स। तो हमारा मेन बार आया 83 नंबर्स, मतलब ये जो हमारा इस तरह से जो लगेगा वो 83 होगा नंबर्स में, और जो डिस्ट्रीब्यूशन बार लगेगा जो हमारा वाई जो हमारा वाई डायरेक्शन में लगेगा वो 62 नंबर्स उसका होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नंबर ऑफ बार्स हमने कैलकुलेट कर लिया है, तो चलिए आगे टोटल लेंथ कैलकुलेट करते हैं। तो हमारा मेन बार में जो आया था वो 83 नंबर्स हमारा आया था, तो ये हमारा टोटल लेंथ है मेन बार का। तो टोटल लेंथ हमारा 9.14, ठीक है। तो ये यहाँ जो गैप आपको दिख रहा है, थोड़ा सा हम यहाँ गैप छोड़ते हैं, उसे हम बोलते हैं क्लियर कवर। क्लियर कवर हम दोनों साइड में छोड़ते हैं 20 एम एम का, 2 सेंटीमीटर का। हम दोनों साइड स्लैब में, छत में, छत को बनाने में हम दोनों साइड 2 सेंटीमीटर का हम गैप छोड़ते हैं। तो दोनों साइड से 20 एम एम, बीस एम एम माइनस करेंगे तो हमारा जो लेंथ आएगा वो 9.1 मीटर लेंथ आएगा। तो हमारा जो आंसर आएगा वो 755 मीटर आएगा, जो कि 10 एम एम का होगा, क्योंकि मेन बार हमने 10 एम एम का यूज किया है। इसी तरह से डिस्ट्रीब्यूशन बार का टोटल लेंथ निकालेंगे तो टोटल लेंथ डिस्ट्रीब्यूशन बार का, तो नंबर्स ऑफ तो नंबर्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बार 62 आया था, और टोटल लेंथ, तो टोटल लेंथ कितना है 12.2, दोनों साइड से 2 सेंटीमीटर 2 सेंटीमीटर माइनस करेंगे तो हमारा टोटल लेंथ आएगा 12.16। तो हमारा जो टोटल लेंथ आएगा डिस्ट्रीब्यूशन बार का वो आएगा सात सौ तिरपन मीटर, जो कि हमारा 8 एम एम का होगा, क्योंकि हमने डिस्ट्रीब्यूशन बार 8 एम एम का यूज किया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो 10 एम एम का जो हमारा steel Bar होता है, जो कि हमने मेन बार में यूज किया है, उसका जो वेट होता है वो होता है point six one K G पर मीटर, मतलब कि एक मीटर में 600 ग्राम के लगभग हमारा वेट होता है। अगर केजी में हम बोले तो पॉइंट सिक्स वन के जी एक मीटर का लेंथ होता है हमारा। तो टोटल लेंथ हमारा 755 मीटर, तो इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा जो टोटल वेट निकल के आएगा 10 एम एम का डिस्ट्रीब्यूशन बार का सॉरी मेन बार का, वो हमारा आएगा 460 केजी। ठीक इसी तरह से एट एम एम का जो steel Bar होता है, एक मीटर में point three nine K G weight होता है एट एम एम steel Bar का, जो कि हमने डिस्ट्रीब्यूशन बार यूज किया है एट एम एम का। तो ठीक इसी तरह से जो हमारा टोटल लेंथ है डिस्ट्रीब्यूशन बार का सात सौ तिरपन, उसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा जो टोटल वेट निकल के आएगा वो दो सौ चौरानवे के जी निकल के आएगा। तो ये तो हमारा केजी में आंसर निकल गया। अगर आपको लेंथ में चाहिए, मीटर में चाहिए, तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि एक steel Bar का जो लेंथ होता है वो होता है बारह मीटर, ठीक है। तो हमारा मेन बार जो आया था वो सात सौ पचपन मीटर आया था, उसको हम डिवाइड कर देंगे बारह से, तो हमारा टोटल एक steel Bar का जो लेंथ होता है वो बारह मीटर होता है। तो हमारा मेन बार जो आएगा वो सिक्सटी थ्री steel Bar आएगा। इसी तरह हम डिस्ट्रीब्यूशन बार जो हमारा आया था सात सौ तिरपन टोटल लेंथ था, और डिवाइड कर देंगे बारह से, क्यों? क्योंकि क्योंकि एक steel Bar का जो लेंथ होता है वो होता है बारह मीटर, तो हमारा जो टोटल steel Bar आएगा वो सिक्सटी थ्री steel Bar आएगा। मतलब कि मेन बार हमारा सिक्सटी थ्री मेन बार लगेगा और सिक्सटी थ्री डिस्ट्रीब्यूशन बार हमारा लगेगा। ये हमारा पीस में आंसर आया है कि सिक्सटी थ्री पीस आपका steel Bar लगेगा और ये हमारा केजी में आंसर है। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो बिल्कुल आप कमेंट करें और भी इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। चैनल को Subscribe कर लीजिए।